अगर बचपन से ही बच्चा जब पैदा ले और उसी समय से हम पकड़ लें कि भैया इसे कलम धराना है, इसे आईएएस और आईपीएस बनाना है, तो अगर अगर सचिन तेंदुलकर के पिता ने भी उसको बल्ले की जगह कलम थमाया होता तो आज देश को एक तेंदुलकर नहीं मिलता। एक जो बाहर ग्राउंड के अंदर में जो मैच नजर आ रहा है, ये कहीं ना कहीं एक मील का पत्थर साबित होगा। इसके दो तीन बड़े फायदे हैं। ये बच्चों को प्रेरित करेगा कि आप रील की दुनिया से बाहर निकालिए और खेलकूद के मैदान में आइए। तो एक अच्छी शुरुआत है और मैं धन्यवाद देना चाहता हूं मनोज तिवारी और मनीष जी का, दोनों लोगों का, कि एक Bihar में एक अच्छी शुरुआत है। और मैं तो कहूंगा कि जितने भी बड़े यहाँ पे गेस्ट आए हैं, जितने भी लोग आए हैं, वो इनसे सीखें और सीखने के बाद इसको इंप्लीमेंट करें। देखिए, ये Bihar की वो धरती है जिसने, Bihar की धरती ने दुनिया भर के अंदर में अनेकों संदेश दिए हैं जिसको दुनिया आज मानती है। Bihar के अंदर में खेलकूद को लेकर दिन प्रतिदिन नए नए चीजें स्थापित की जा रही हैं। खेलकूद एक माध्यम है, माध्यम इस बात का है कि जीत हार तो अलग बात है, लेकिन एक माध्यम के नजरिए से लोग इसको देखते हैं और अपने आप को फिजिकली और मेंटली दोनों रूप से फिट कर सकते हैं।
नमस्कार, आप Sach Talks देख रहे हैं और मैं आपके साथ सुधांशु शेखर। अभी हम Urja Stadium में है और यहाँ पे भोजपुरिया दबंग वर्सेस डिजिटल योद्धा का मैच हो रहा है और एकदम कांटे का टक्कर का ये मैच हो रहा है, मनीष कश्यप वर्सेज मनोज तिवारी। और हमारे साथ यहाँ पे पहुंचे हैं बीपीएससी के एक बहुत बड़े टीचर, महान टीचर शशि शरण सर। सबसे पहले इनसे बात करेंगे। सर, आपका स्वागत है।
बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।
सर, आज मैच हो रहा है और इसको कैसे आप देख पा रहे हैं?
देखिए, ये Bihar की वो धरती है जिसने, Bihar की धरती ने दुनिया भर के अंदर में अनेकों संदेश दिए हैं जिसको दुनिया आज मानती है। Bihar के अंदर में खेलकूद को लेकर दिन प्रतिदिन नए नए चीजें स्थापित की जा रही हैं और उसी में एक सहयोग जो ये अभी दिख रहा है, एक जो बाहर ग्राउंड के अंदर में जो मैच नजर आ रहा है, ये कहीं ना कहीं एक मील का पत्थर साबित होगा। इसके दो तीन बड़े फायदे हैं। ये बच्चों को प्रेरित करेगा कि आप रील की दुनिया से बाहर निकालिए और खेलकूद के मैदान में आइए, क्योंकि खेलकूद के मैदान में आने के बाद आपको पता चलेगा कि आप अपने आप को ऊर्जान्वित कैसे कर पा रहे हैं। खेलकूद एक माध्यम है, माध्यम इस बात का है कि जीत हार तो अलग बात है, लेकिन एक माध्यम के नजरिए से लोग इसको देखते हैं और अपने आप को फिजिकली और मेंटली दोनों रूप से फिट कर सकते हैं। तो एक अच्छी शुरुआत है और मैं धन्यवाद देना चाहता हूं मनोज तिवारी और मनीष जी का, दोनों लोगों का, कि एक Bihar में एक अच्छी शुरुआत है। और मैं तो कहूंगा कि जितने भी बड़े यहाँ पे गेस्ट आए हैं, जितने भी लोग आए हैं, वो इनसे सीखें और सीखने के बाद इसको इंप्लीमेंट करें और अपने घर के छोटे छोटे बच्चों को, अपने घर के बड़े लोगों को ये आदत दिलाएं कि सुबह सुबह कम से कम बच्चों को एक घंटे फील्ड में ले जाकर टहलाएं, ताकि शारीरिक परिश्रम अगर बच्चे करेंगे, शारीरिक रूप से अपने आप को फिट रखने की कोशिश करेंगे, तो कहीं ना कहीं उनके लिए दिन भर उनका ऊर्जान्वित रहेगा। और यही एक खेल का संदेश है और जिसके माध्यम से ये लोग देना चाह रहे हैं।
दो बड़े चेहरे हैं, एक भोजपुरी के मनोज तिवारी हैं और एक मीडिया जगत के मनीष कश्यप हैं। आप दोनों से परिचित हैं, लेकिन आप किसको यहाँ सपोर्ट करने आए आज?
देखिए, हम हमनी के भाई Bihar के माटी के हई सन, Bihar में पैदा भइल बानी सन और भोजपुरी बचपन से हमनी के बोलले बानी सन। भोजपुरी वो भाषा जोना में अभी सबसे ज्यादा मिठास होला, भोजपुरी वो भाषा जोना ने अपना एकमात्र भोजपुरी ऐसा भाषा अंग्रेजी के बाद जोन शेक्सपियर पैदा कैले भी है। अंग्रेजी में हमनी के स्कूल में पढ़त सन के शेक्सपियर होला, शेक्सपियर के कई गो कहानी पढ़ले बानी सन, लेकिन भिखारी लाल भिखारी ठाकुर के भोजपुरियों में शेक्सपियर कहल जाला। तो वो भाषा भोजपुरी हो, ओकर मिठास हो, तो बट ऑब्वियस बा कि हमार समर्थन दोनों तरफ बा, चूंकि हम दोनों तरफ के बानी। लेकिन अगर एगो जीत और हार में भरोसा रखल जाई तो हम सपोर्ट करते नहीं भाई कि डिजिटल योद्धा जिए, क्योंकि ई डिजिटल योद्धा उ लोग ह जोन घर घर में छुपल हुए खबर, जहां तक बड़का बड़का कैमरा के, बड़का बड़का ड्रोन नहीं के पहुंच पावत, बड़का बड़का न्यूज चैनल नहीं के पहुंच पावत लोग, ओजा ही अपन माइक लेके पहुंचाता, उनकर जवाब, उनकर सवाल के उठावता।
आ सरकार के सामने ले जाके उ सवाल पटक देवता, उनकरा से जबरदस्ती पूछा था कि बताई एकर के सुनी, तो उ आदमी जकरा के गांव गांव दूर दूर तक सुने वाला कोई नहीं खे, ओकरा के डिजिटल छोटा सा पाँच सौ रुपया के माइक, पाँच सौ रुपया के एक हजार के मोबाइल उठा के लोग आज घर घर लोग के आवाज उठावता। तो हमारा तरफ से समर्थन बा जो डिजिटल योद्धा के बा। रीजन बस इतने बा, दोनों लोग अपन बा, रीजन बस इतने बा कि भैया ई लोग उ काम करता जोन बड़का बड़का लोग कैमरा लेके नहीं के पहुंच पावत हो जा, ई लोग पहुंचता आ लोग के सच्चाई दिखावे के काम करता। और सच्चाई अलग बात बा, लोग के समस्या के उठावे के काम करता, उ समस्या के कहीं ना कहीं सरकार समाधान होता और एकर बहुत फर्क पड़ल बा। और फर्क ना पड़ल रही तो आज हर बड़का बड़का मीडिया चैनल लोग यूट्यूब पर अपन चैनल बना के दिन भर लाइव ना चलाई। ओकर ई नतीजा बा कि डिजिटल क्रांति जो देश में आगे बढ़ता, तो हमार समर्थन पूरी तरफ से डिजिटल टीम के बा और हम चाहते नहीं कि आज डिजिटल टीम जीते।
Bihar में क्रिकेट की स्थिति कुछ अच्छी नहीं रही है, ये आप जानते होंगे। हाँ, हालांकि अभी पिछले कुछ दो तीन सालों में नए नए क्रिकेटर उभर के आए हैं, लेकिन ये मैच ये मैच कितना महत्वपूर्ण साबित होगा उन युवाओं के लिए जो क्रिकेट में आगे बढ़ना चाहते हैं?
देखिए, Bihar में क्रिकेट की स्थिति सिर्फ एक मैच से नहीं बदलने वाली, इस बात को समझना पड़ेगा। हमारे जो पेरेंट्स हैं, हमारे जो गार्जियन हैं, उनकी मनोदशा को बदलने की आवश्यकता है। अगर बचपन से ही बच्चा जब पैदा ले और उसी समय से हम पकड़ लें कि भैया इसे कलम धराना है, इसे आईएएस और आईपीएस बनाना है, तो अगर अगर सचिन तेंदुलकर के पिता ने भी उसको बल्ले की जगह कलम थमाया होता तो आज देश को एक तेंदुलकर नहीं मिलता, आज देश को वो तेंदुलकर जैसा खिलाड़ी नहीं मिलता। तो ऐसे में जरूरत जब इस बात की है कि माता पिता इस बात को समझे कि बच्चों की रुचि जिस विभाग में है, अगर बच्चा क्रिकेट खेलना चाहता है तो उसे क्रिकेट की तरफ लेके आगे बढ़े, अगर फुटबॉल में जाना चाहता है तो फुटबॉल में लेके जाने पड़े। लेकिन समस्या ये थी, देखिए पहले के भी लोग गलत नहीं थे, समस्या ये थी कि पहले की तरह ये इतना ज्यादा मतलब ग्लैमरस दुनिया नहीं हुआ करता था। पहले क्रिकेटर को लोग उतना ज्यादा ग्लैमरस नहीं समझते थे, बहुत बहुत लेवल तक इनकी रूट कॉज तक पहुंच नहीं थी। धीरे धीरे अब लोगों को समझ में आने लगा है कि ये फील्ड भी एक्सप्लोर किया जा सकता है, यहां भी अच्छे पैसे हैं, यहां भी जीवन अच्छा गुजारा जा सकता है। तो माता पिता इसमें आगे आए और माता पिता अपने बच्चों को आगे बढ़ाएं और उनका जिस भी चीज में रुचि है, चाहे वो पेंटिंग हो, डांसिंग हो, जितनी भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज हैं, उनमें इसको आगे बढ़ना चाहिए। साथ ही साथ एक सीख इसमें Bihar सरकार के लिए भी है और Bihar सरकार इससे एक चीज ये भी देख सकती है कि सरकारी विद्यालयों के अंदर भी देखिए, इस बात को समझिए कि आज भी Bihar के अंदर में जो या फिर अन्य प्रदेशों के अंदर में सरकारी स्कूली शिक्षा ही रीढ़ है जो पैदा करती है। तो वैसी परिस्थिति में उसको भी मजबूत करना है। तो लाखों की संख्या में जब नियुक्तियां हो रही हैं Bihar के अन्य विद्यालयों के अंदर में शिक्षकों के रूप में, तो कहीं ना कहीं शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति कर, खेलकूद के शिक्षकों की नियुक्ति कर, उन Bihar के उन गरीब और मजदूर के बच्चों में भी हौसला भरने की आवश्यकता है। और वो आम आदमी नहीं भर सकता है, वो सरकारी स्कूल के विद्यालय के शिक्षक भर सकते हैं। अगर वो हौसला उनमें भरा जाता है तो ये निसंदेह है कि हमारी जनसंख्या जिस अनुरूप में है उस अनुरूप में हम खिलाड़ी अच्छे अच्छे पैदा कर सकते हैं। और वो चाइना और अमेरिका जैसे देश जो एशियन गेम्स में, जो ओलंपिक्स के अंदर में हजारों लाखों नहीं हजारों और सैकड़ों मेडल लेके जो आते हैं, 200-300 गोल्ड मेडल लेके जो निकल जाते हैं, उनको चुनौती एकमात्र देश अगर कोई दुनिया में दे सकता है तो वो भारत हो सकता है। और भारत के इसी सरकारी विद्यालय से निकले हुए लोग हो सकते हैं, विद्यालयों से निकले हुए बच्चे हो सकते हैं। तो उस पर थोड़ा सा गवर्नमेंट को अपने आप को प्रेशर देने की जरूरत है। अगर गवर्नमेंट उस पर थोड़ा कुछ प्रोग्राम लेकर के आती है तो निसंदेह ये Bihar के लिए अच्छा होगा।
ठीक, एक आखिरी सवाल रहेगा सर कि आप एक टीचर हैं और जब हम बचपन में पढ़ते थे स्कूल में तो शिक्षक कहते थे कि कि खेलोगे कूदो कूदोगे तो हो जाओगे खराब और पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। शिक्षक है, आप क्या कहेंगे इसको लेकर?
ना ना, तब इस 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 नारा को बदल लीजिए, खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब नहीं, खेलोगे कूदोगे तो बहुत आगे जाओगे। और ऐसा नहीं है कि पढ़ाई भी जरूरी है, बेसिक एजुकेशन जरूरी है, लेकिन एजुकेशन के साथ साथ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज का भी समायोजन बड़ा अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो ऐसी परिस्थिति के अंदर में पेरेंट्स की भी भूमिका है, यहाँ पे टीचर्स की भी भूमिका है और साथ साथ स्कूल के मेंटर्स की भी भूमिका है कि अपने बच्चों को बताएं कि एजुकेशन जितना नेसेसरी है कहीं ज्यादा उसी के पैरेलल में अगर वो एक्स्ट्रा करिकुलर, देखिए एक्स्ट्रा करिकुलर इंटरेस्ट के साथ होना चाहिए। अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है क्रिकेट खेलने का, जबरदस्ती मैं आपसे करूंगा तो नहीं हो पाएगा। तो जिस बच्चे को जिस विभाग में इंटरेस्ट है वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज को लेकर के बढ़े, इसमें लोगों को प्रोत्साहित किया जाए। और निसंदेह Bihar और यूं कहें तो भारत ही वो देश होगा जो चाइना और अमेरिका को ओलंपिक के पैरामीटर पर बीट कर सकता है। अगर यहां के विद्यालयों में और विश्वविद्यालयों से अच्छे खेलकूद के खिलाड़ी निकलने लगे, ये खिलाड़ी देश का नाम रोशन करेंगे।
तो हमारे साथ बीपीएससी के टीचर शशि शरण सर थे और उनका साफ तौर पे कहना था कि जिस चीज़ में रुचि हो आप वहीं जाएं। अगर क्रिकेट खेलना चाहते हो, पढ़ना लिखना, जिस फील्ड में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी जिसमें आपको भाग लेना आप वहाँ जाएं। और आप गार्जियन से भी ये बात करते हैं कि हर एक गार्जियन को अपने बच्चे के अंदर एक परख होना चाहिए, वो जानना चाहिए कि उनका बच्चा आगे क्या करना चाहता है। बाकी अभी ऊर्जा स्टेडियम में मैच हो रहा है, हम आपको लगातार अपडेट दे रहे हैं, हमको दिखाते रहेंगे क्या कुछ हो रहा है। बाकी आप हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें Sach Talks.
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका Bihar एवं झारखंड के छात्रों के बीच विश्वसनीय संस्थान गोल।